हेलो स्कॉलर्स, आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे योग दर्शन के बारे में कि योग दर्शन क्या होता है और योग दर्शन की तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा क्या होती है। साथ ही साथ जानेंगे ashtanga yog marg किसे कहा जाता है। ठीक है, तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मैं हूं मोहिनी और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Education That Inspires पर। फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। योग दर्शन, देखिए आप सभी ने योग के बारे में तो बहुत सुना होगा। योग का नाम हम जब भी लेते हैं तो हमारा ध्यान जाता है सीधे रामदेव बाबा पर, क्योंकि हमने आज तक उन्हीं को योग करते हुए देखा है, योग के बारे में बताते हुए देखा है। लेकिन योग दर्शन के जो प्रवर्तक हैं प्रमुख, वो हैं महर्षि पतंजलि। उन्होंने योग सूत्रों को दिया था। जिस प्रकार से सांख्य दर्शन में जो महर्षि कपिल थे सांख्य दर्शन के प्रतिपादक, उन्होंने सांख्य सूत्र दिए थे, उसी प्रकार से महर्षि पतंजलि ने योग सूत्रों को दिया है। और इन योग सूत्रों की सबसे अच्छी व्याख्या किसने की है? व्यास मुनि ने की है अपने ग्रंथ में, जिसका नाम है व्यास भाष्य। ठीक है, याद रखिएगा इस चीज़ को कि योग दर्शन की सबसे अच्छी व्याख्या किसमें मिलती है हमें? व्यास भाष्य में मिलती है, जो किसने लिखा है? व्यास मुनि ने लिखा है। ठीक है, योग दर्शन योग दर्शन सांख्य दर्शन का व्यवहारिक पक्ष है। अब देखिए, अगर आपने सांख्य दर्शन वाला हमारा लेक्चर नहीं देखा है तो सबसे पहले जा कर के आप उसे देखिए, ऊपर आई बटन में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, तो आप उसे देखिए, क्योंकि दोनों ये एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। जब तक आप सांख्य दर्शन को नहीं पढ़ेंगे तब तक योग दर्शन भी आपको समझ में नहीं आएगा। उसकी तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा, मूल्य मीमांसा, ये सब किस पर आधारित हैं? सांख्य दर्शन पर आधारित हैं, जो कि आपको अभी इस वीडियो में पता चल जाएगा। इसलिए पहले आप सांख्य दर्शन का लेक्चर देख लीजिए, उसके बाद इसे अच्छे से देखिएगा। योग दर्शन सांख्य दर्शन का एक व्यवहारिक पक्ष है, क्योंकि सांख्य दर्शन में जितनी भी बातें कही गई हैं उनको हम अपने जीवन में किस प्रकार से उतार सकते हैं, प्रैक्टिकली हम उनको किस प्रकार से देख सकते हैं, ये किसने बताया है? योग दर्शन ने बताया है। और इस चीज़ में रामदेव बाबा ने बहुत अच्छी सफलता पाई है लोगों को इससे अवगत कराने में और इसे साइंटिफिकली प्रूव करने में। ठीक है, यह दर्शन यह सांख्य दर्शन की तरह द्वैतवादी है। जिस प्रकार से सांख्य दर्शन दो तत्वों को मानता है, इसी प्रकार जो योग दर्शन है वो भी दो तत्वों में विश्वास करता है। सांख्य की तत्व मीमांसा को पूर्ण रूप से स्वीकारते हुए उसमें केवल ईश्वर को जोड़ देता है। देखिए, जो सांख्य दर्शन की तत्व मीमांसा थी उसमें बताया गया था कि सांख्य मानता है कि 25 तत्व को मानता है सांख्य, ठीक है। लेकिन योग दर्शन में क्या किया गया है, उसमें एक तत्व और जोड़ दिया गया है, वो है ईश्वर। इस प्रकार से इनके टोटल मिलके कितने तत्व हो जाते हैं? छब्बीस तत्व हो जाते हैं, ठीक है। इसलिए योग दर्शन को स ईश्वर सांख्य, क्योंकि इसमें ईश सब कुछ तो सांख्य के जैसा ही है सारी बातें, लेकिन सिर्फ किसे जोड़ा गया है? ईश्वर को जोड़ा गया है, इसलिए इसे स ईश्वर सांख्य भी बोला जाता है। और सांख्य को निरीश्वर सांख्य कहा जाता है क्योंकि वो ईश्वर को नहीं मानता। यही फ़र्क है दोनों में कि जो योग दर्शन है वो ईश्वर में विश्वास रखता है, ईश्वर को मानता है, इसलिए उसे ईश्वरवादी दर्शन भी बोला जाता है। जबकि सांख्य दर्शन कैसा है? वो निरीश्वरवादी है क्योंकि वो ईश्वर में विश्वास नहीं करता। वो किस में विश्वास करता है? वेदों में विश्वास करता है। योग का व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ है, यानी कि इसकी व्युत्पत्ति के आधार पर, इसके ओरिजिन के आधार पर जो इसका अर्थ निकलता है वो है समाधि। समाधि जो ashtanga yog marg बताए गए हैं योग दर्शन के अंतर्गत, उसका सबसे लास्ट आखिर का पद है यह समाधि। अब महर्षि पतंजलि के अनुसार योग का अर्थ है चित्त वृत्तियों का निरोध। अब ये चित्त वृत्तियाँ क्या होती हैं और इनके निरोध का क्या अर्थ है ये जान लेते हैं। चित्त का अर्थ योग दर्शन में बताया गया है मन, बुद्धि और अहंकार। इन तीनों तत्वों को किसका नाम दिया गया है? चित्त का नाम दिया गया है। अब इन तीनों ही तत्वों को आपने सांख्य दर्शन में भी पढ़ा था। सांख्य दर्शन के अंतर्गत इन्हें आंतरिक उपकरण या अंतःकरण माना गया है, मन, बुद्धि और अहंकार को। और वृत्ति का साधारण अर्थ होता है व्यवहार, ठीक है। यहाँ पर चित्त वृत्तियों का अर्थ है जो हमारे मन, बुद्धि और अहंकार हैं उनके व्यवहार से, व्यवहार अर्थात एटीट्यूड। हमारा माइंड है यानी कि मन है, इंटेलेक्ट यानी बुद्धि, ईगो यानी कि अहंकार, माइंड, इंटेलेक्ट और ईगो, इनके, इनका जो एटीट्यूड है, इनका जो नेचर है, उसको हम क्या कहते हैं? चित्त वृत्ति कहते हैं। और उन चीज़ों को जब हम सांसारिक भोग से हटाकर ईश्वर में लगाते हैं तो वो कहलाता है चित्त वृत्तियों का निरोध। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चित्त वृत्तियों का, के निरोध का अर्थ है चित्त वृत्तियों को यानी कि मन, बुद्धि, अहंकार, इनके नेचर को, एटीट्यूड को सांसारिक भोग से हटाकर हमें किस में लगाना है? ईश्वर में लगाना है। वो क्या कहलाएगा? चित्त वृत्तियों का निरोध कहलाएगा, ठीक है। अब जब हम किसी वस्तु को, अब किसी पदार्थ ज्ञान को ग्रहण करते हैं अपनी इंद्रियों के माध्यम से, देखकर, सुनकर, महसूस करके, टच करके जब हम पदार्थ ज्ञान को ग्रहण करते हैं तो वो पदार्थ ज्ञान हो सकता है हमें उससे दुख पहुंच रहा है, हो सकता है हमें उससे खुशी मिल रही है। तो दुख सुख को अनुभव करना, ये सारी चीज़ें, इनकी छाप किस पर पड़ती है? हमारे मन, बुद्धि और अहंकार पर पड़ती है, ठीक है। तो इसी चीज़ को हमें किस में लगाना है? ईश्वर में लगाना है, वो कहलाएगा चित्त वृत्तियों का निरोध। ठीक है, आगे देखते हैं योग दर्शन की तत्व मीमांसा क्या होती है, ये पढ़ लेते हैं। जैसा अभी मैंने इसके अर्थ में आपको बताया कि इसमें ईश्वर शब्द को जोड़ा गया है, अब आगे पढ़ते हैं इसके बारे में। और योग दर्शन मुख्यतः मोक्ष प्राप्ति के उपाय बताने वाला दर्शन है, किंतु मोक्ष पर चर्चा करने के लिए प्रत्येक दर्शन की तात्विक पृष्ठभूमि होनी आवश्यक है। योग दर्शन जो है वो अन्य दर्शनों की तरह तत्व मीमांसा के झंझट में ज़्यादा नहीं पड़ता है, इसलिए इसने अपनी कोई तत्व मीमांसा नहीं दी है। इसने जो सांख्य दर्शन है उसी की तत्व मीमांसा को स्वीकार कर लिया है, क्योंकि मोक्ष प्राप्ति के बारे में ये चर्चा करता है, उसके उपाय बताता है और उन उपायों को बताने के लिए एक तात्विक पृष्ठभूमि ज़रूर होनी चाहिए किसी भी दर्शन की। इसलिए इसने योग दर्शन ने क्या किया है, सांख्य दर्शन की ही तत्व मीमांसा को स्वीकार कर लिया है और साथ ही साथ उसमें एक ईश्वर नामक तत्व को जोड़ दिया है, जिससे कि इसके तत्वों की संख्या कितनी हो गई है, छब्बीस हो गई है। इसके लिए योग दर्शन सांख्य दर्शन का सहारा लेता है और सांख्य दर्शन द्वारा प्रतिपादित तत्व मीमांसा को स्वीकार करता है। वही बात जो अभी मैंने आपको बताई। आगे देखते हैं ईश्वर यानी कि योग दर्शन में ईश्वर को क्या माना गया है, सृष्टि का निमित्त कारण माना गया है, यानी कि कर्ता। और ईश्वर को अनादि, अनंत, सर्वज्ञ, इसके अलावा सर्वव्यापक, सर्वशक्तिमान, जो कि हर जगह पर मौजूद है, जिसे प्राप्त करने के बाद जो व्यक्ति ईश्वर तत्व को पहचान लेता है, जान लेता है, वो व्यक्ति भी कैसा हो जाता है, सर्वज्ञ, सर्वज्ञाता बन जाता है। ये योग दर्शन का मानना है। सांख्य दर्शन में किसे माना गया था सृष्टि का निमित्त कारण? प्रकृति और पुरुष के योग को। ठीक है, प्रकृति और पुरुष को इसमें इन्होंने क्या माना है योग दर्शन में, उसके उपादान कारण माना है, यानी कि आधारभूत सिद्धांत, सॉरी साधन, आधारभूत साधन माना गया है प्रकृति और पुरुष को। ये फर्क है योग दर्शन और सांख्य दर्शन में। अब आत्मा, योग दर्शन मानता है कि आत्मा क्या है, यह शरीर में रहती है और भोगता है, यानी कि कर्म फल भोक्ता माना गया है आत्मा को, शरीर में रहती है। और ईश्वर क्या है, यह सभी में है, सभी में व्याप्त है और भोग से मुक्त है, कर्म फल को भोगने से मुक्त है, यानी कि सुख दुख इन सब चीज़ों से बहुत ऊपर है कौन, ईश्वर। लेकिन जो आत्मा है वो सुख दुख के जाल में इसी संसार में फंसी रहती है। प्रकृति और पुरुष के संयोग तथा वियोग के लिए ईश्वर की आवश्यकता पड़ती है। सांख्य दर्शन ने बताया था कि सृष्टि की रचना किससे होती है, प्रकृति और पुरुष के योग से होती है। लेकिन उनके योग के लिए किसकी आवश्यकता पड़ेगी, ईश्वर की आवश्यकता पड़ेगी। ये बात किसने कही है, योग दर्शन ने कही है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इसकी तत्व मीमांसा पूरी हुई, अब देखते हैं इसकी ज्ञान मीमांसा एवं तर्क मीमांसा।
सांख्य दर्शन की ज्ञान मीमांसा क्या थी? अभी मैंने आपको बताया कि ये बिल्कुल सिमिलर हैं तीनों चीज़ें, किसके? सांख्य दर्शन के सिमिलर हैं, योग दर्शन की तत्व मीमांसा, ज्ञान मीमांसा और मूल्य मीमांसा। इसके साथ ही साथ हम सांख्य दर्शन की मीमांसाओं को भी देख रहे हैं, जिससे कि आपको इनमें डिफरेंस भी पता चले और योग दर्शन को समझने में आसानी हो। सांख्य दर्शन की ज्ञान मीमांसा में बताया गया था कि इंद्रिय इंद्रियों के द्वारा जो हम पदार्थ ज्ञान ग्रहण करते हैं वो कहाँ जाता है? हमारे मन पर, फिर अहंकार को प्रभावित करता है, अहंकार हमारे बुद्धि को कंट्रोल करता है, फिर ये ज्ञान कहाँ तक जाता है? पुरुष यानी कि आत्मा, पुरुष को आत्मा माना गया है ना, तो वहाँ तक ये ज्ञान जाता है। लेकिन योग दर्शन में क्या माना गया है? योग दर्शन में अभी मैंने आपको बताया कि मन, अहंकार और बुद्धि, इन तीनों को किसका नाम दिया गया है? चित्त का नाम दिया गया है। और साथ में किसे जोड़ा गया है? परमात्मा को जोड़ा गया है। ठीक है, पदार्थ का ज्ञान इंद्रियों से होते हुए हमारे चित्त तक जाता है, यानी कि मन, अहंकार और बुद्धि तक, फिर यह आत्मा में प्रवेश करता है। और उसके बाद इन्होंने एक स्टेप और बताया है, किसका? जो शुद्ध ज्ञान होता है उसके लिए परमात्मा और आत्मा, जब इन दोनों का मिलन होता है, जब व्यक्ति आत्मा परमात्मा के भेद को जानने लगता है तो वो किस अवस्था में आ जाता है? समाधि की अवस्था में आ जाता है। इसे कहते हैं समाधि। जब व्यक्ति के अंतर्गत आत्मा और परमात्मा के भेद का ज्ञान उत्पन्न हो जाता है, उसे अपनी आत्मा से रिलेटेड वो कॉन्शियस हो जाता है, वो कहलाता है समाधि। और यही योग दर्शन के अनुसार शुद्ध और सत्य ज्ञान माना गया है। ठीक है, परमात्मा सर्वज्ञ है, इसलिए उस स्थिति में मनुष्य को कुछ और जानना शेष नहीं रह जाता, वह सर्वज्ञ हो जाता है। जब व्यक्ति परमात्मा को जान लेता है तो उसके बाद कुछ और ऐसा बचता ही नहीं है जिसे वो जाने, ऐसा योग दर्शन मानता है। तो यही उसके लिए क्या है? सत्य ज्ञान है। आगे देखते हैं योग दर्शन की मूल्य एवं आचार मीमांसा। सांख्य दर्शन की मूल्य मीमांसा में क्या बताया गया था? पदार्थ के वास्तविक स्वरूप को जानना, ठीक है, और सुख दुख से अलग होना, प्रकृति और पुरुष के भेद का ज्ञान होना, यानी कि अंतिम उद्देश्य के ज्ञान, इन सब के लिए क्या मूल्य बताए गए थे सांख्य दर्शन में? ashtanga yog marg को ही बताया गया था। किसमें? सांख्य दर्शन में। और योग दर्शन में भी इसी चीज़ को माना गया है, अष्टांग योग को ही प्रमुख मूल्य बताए गए हैं। किसमें? योग दर्शन में। योग की मूल्य मीमांसा है अंतिम उद्देश्य, व्यक्ति का जो अंतिम उद्देश्य होता है योग दर्शन के अनुसार क्या है? मुक्ति प्राप्त करना, जिसमें आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है, वो हमें किसके द्वारा प्राप्त होगा अंतिम उद्देश्य? चित्त वृत्तियों के निरोध के द्वारा। यानी कि चित्त वृत्तियों को भोग से हटाकर ईश्वर में जब हम लगाएंगे तो हमें किसकी प्राप्ति होगी? परमात्मा की प्राप्ति होगी। हमारी आत्मा परमात्मा से मिल जाएगी जब हम चित्त वृत्तियों का निरोध करेंगे। और चित्त वृत्तियों के निरोध के लिए क्या रास्ता बताया गया है योग दर्शन में? ashtanga yog marg. ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब ashtanga yog marg क्या होता है इसको जान लेते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें योग दर्शन के अंतर्गत ये आठ ऐसे स्टेजेस बताई गई हैं या कह सकते हैं कार्य बताए गए हैं जो व्यक्ति मोक्ष प्राप्त करना चाहता है, मुक्ति को पाना चाहता है, जीवन के अंतिम लक्ष्य को जानना चाहता है, उसे इन सब स्टेजेस से गुजरना होगा। इनमें से उन्होंने पहली पांच स्टेजेस को क्या नाम दिया है? बहिरंग बोला है, और बाद की तीन स्टेजेस को कहा गया है अंतरंग। जब तक व्यक्ति इन शुरुआती स्टेजेस को नहीं प्राप्त कर लेता, इनमें अपने आप को निपुण नहीं बना लेता, जब तक वो बाद की स्टेज तक नहीं पहुंच सकता। तो इसका पहला स्टेप क्या है? यम। यम अर्थात मन, वचन और कर्म का संयम। व्यक्ति जो सोच रहा है, जो बोल रहा है और जिन कर्मों को कर रहा है उन पर कंट्रोल करना। और इस कार्य के लिए यम के अंतर्गत पांच कार्य और बताए गए हैं, जिनमें से पहला है सत्य। यदि व्यक्ति झूठ बोलता है तो उसका मन कभी भी शांत नहीं रह सकता, वो हमेशा विचलित रहेगा। या तो वो उस झूठ को लेकर के पश्चाताप करेगा या फिर उस झूठ को छिपाने के लिए और अन्य झूठ बोलेगा, जिसकी वजह से उसका मन कभी शांत नहीं रहेगा। तो ये पहला स्टेप है या पहला कार्य है यम को, यम की स्थिति में आने के लिए। ठीक है, दूसरा है अहिंसा, यानी कि हिंसा नहीं करना, किसी के साथ मारपीट, झगड़ा ये सब ना करना, क्या कहलाता है? अहिंसा कहलाता है। थर्ड है अस्तेय, किसी अन्य व्यक्ति की वस्तु को अपना न बनाना, किसी और की वस्तु पर नज़र न डालना कहलाता है अस्तेय। अगर आप दूसरों की वस्तुओं पर ही ध्यान केंद्रित रखो रखोगे तो आपका मन कैसे शांत होगा। फोर्थ है अपरिग्रह, अर्थात किसी भी वस्तु का संग्रह न करना, चाहे वो धन हो सकता है, कोई बहुमूल्य वस्तु हो सकती है, या इससे भी व्यापक अर्थ में आप देखें देखें तो विचारों का संग्रह न करना। यदि विचारों के संग्रह करोगे, अपनी पहले की स्मृतियों को अपने मन में दबा करके रखोगे तो उन्हीं को सोच सोच करके विचलित होते रहोगे, कुछ ना कुछ आपके माइंड में विचार आते रहेंगे। तो उन विचारों से छुटकारा पाना, उनको इकट्ठा न करना क्या कहलाता है? अपरिग्रह कर कहलाता है। आपको समाधि की स्थिति तक पहुंचना है और समाधि तक पहुंचने के लिए पहले ये छोटे-छोटे डिस्टर्बेंस जो हैं इन सबको हटाना होगा अपने अपने माइंड में से। ठीक है, उसके बाद पांचवा कार्य है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य अर्थात अपने जीवन को सात्विक जीवन व्यतीत करना, किसी की ओर आकर्षित न होना, तो ये सारा क्या कहलाता है? ब्रह्मचर्य कहलाता है। इसके बाद आता है नियम। दूसरा स्टेप है नियम। अब नियम के लिए भी यहाँ पर पांच कार्य बताए गए हैं। पहला है शौच, अर्थात मन और शारीरिक रूप से स्वच्छ रहना, क्योंकि जब आसन में बैठोगे तो उसके लिए क्या होगा, मन और आपका शरीर स्वच्छ होना चाहिए। उसके बाद है संतोष, अर्थात सेटिस्फैक्शन, ठीक है, किसी भी चीज़ को लेकर के आपके अंतर्गत संतोष होना चाहिए। किसी भी चीज़ की इच्छा और भी ज़्यादा प्राप्त करने की इच्छा आपके अंतर्गत नहीं होनी चाहिए। जितना आपके पास है, जो है, वही आपके लिए सेटिस्फाइड है। उसके बाद आता है तप। तप यानी कि तपस्या, अर्थात अपने शरीर को, अपने आप को किसी भी कष्ट को सहने योग्य बनाना। अगर आपको कोई कष्ट मिल रहा है, चाहे चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक हो, तो उससे आपका मन विचलित नहीं होना चाहिए। आपको उसकी हैबिट हो जानी चाहिए कष्ट सहने की, ठीक है। नेक्स्ट है स्व अध्याय। व्यक्ति को इधर उधर की बातों से ध्यान हटाकर किसमें लीन होना है? स्व अध्याय में। इसके बाद इसमें पांचवा कार्य है प्राणिधान। प्राणिधान अर्थात इसे ईश्वर प्राणिधान भी बोलते हैं, यानी कि अपने आप को ईश्वर में लीन कर देना, ईश्वर में आस्था रखना। व्यक्ति समाधि की स्थिति तक कभी नहीं पहुंच सकता अगर वो ईश्वर में विश्वास नहीं रखता है तो। तो क्या है, ईश्वर में आस्था रखना भी जरूरी है। इसके बाद आता है आसन। थर्ड स्टेप है आसन, यानी कि शरीर की ऐसी स्थिति जिसमें बहुत देर तक थकान ना हो और चिंतन मनन किया जा सके, ठीक है। आसन होते हैं अलग अलग होते हैं, पद्मासन, सुखासन, इस तरह से जो विभिन्न आसन हैं उसे में से किसी एक स्थिति में बैठना आसन में, जिससे कि आपको थकान ना हो और चिंतन मनन में आप बहुत अधिक समय तक रह सकें। उसके बाद आता है प्राणायाम, यानी कि श्वसन क्रिया पर नियंत्रण रखना। इसके अंतर्गत भी तीन पद हैं, जैसे पूरक, कुंभक और रेचक। पूरक के अंतर्गत आता है श्वास को अंदर लेना, और कुंभक अर्थात उसे अंदर ही रोके रखना, और रेचक अर्थात अपने श्वास को बाहर निकालना। तो ये पूरी प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्राणायाम। उसके बाद प्रत्याहार। अब क्या करेंगे आप, जो बाह्य इंद्रियां हैं उनसे अपने मन को हटाकर, बाह्य इंद्रियों से हटाकर अपने आप को अपने मन के अधीन करना है आपको, ठीक है। ये कहलाता है प्रत्याहार। अब जब आप आसन में बैठे हैं, आपने अपने श्वास को भी नियंत्रित कर लिया है, अपने सांसों की क्रिया को उसको नियंत्रित कर लिया है। अब क्या करना है आपको, जो बाहरी इंद्रियों के द्वारा जो डिस्टर्बेंस आ रहा है उसको रोकना है। मान लीजिए आपको किसी की बाहर से आवाज़ सुनाई दी, झट से आपने उसकी तरफ देखा, या फिर आपको भूख लगने लगी, प्यास लगने लगी, ठीक है। तो ये सारे क्या हैं, इंद्रियों के द्वारा जो डिस्टर्बेंस आते हैं उनको दूर करना क्या कहलाएगा, प्रत्याहार कहलाएगा। अब ये पांच स्टेप पूरे हो चुके हैं। अब आप आएंगे धारणा यानी कि कॉन्सेंट्रेट की स्थिति में, चित्त को अभीष्ट विषय पर केंद्रित करना, किसी भी एक ऐसे बिंदु पर केंद्रित करना जिस पर हम चाहते हैं, किसी अभीष्ट विषय पर। अभीष्ट का अर्थ होता है हमारा मनचाहा, जिस पे हम चाहते हैं केंद्रित करना, जिस विषय पर, उस पर ध्यान केंद्रित करना। और ध्यान अर्थात मेडिटेशन के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा। मेडिटेशन होता क्या है ये ज़्यादातर लोगों को पता ही नहीं होता। तो मेडिटेशन का अर्थ यहाँ पर हम ध्यान से लगा सकते हैं, क्योंकि धारणा का अर्थ है किसी भी एक विषय पर ध्यान केंद्रित करना और ध्यान का अर्थ है उस ध्यान को लंबे समय तक उसी विषय पर केंद्रित करके रखना, ठीक है। धारणा के अंतर्गत हम एक ये छोटा स्टेप है, ध्यान को केंद्रित करेंगे, शुरुआत है, और उसे लंबे समय तक जब उसी विषय पर केंद्रित करके रखेंगे तो वो कहलाएगा ध्यान। इसके बाद जब आप एक लंबे समय तक अपने ध्यान को एक ही विषय पर, एक ही बिंदु पर केंद्रित करके रखेंगे, उसके बाद आप पहुंचेंगे समाधि की स्थिति में। समाधि यहाँ तक, ये ध्यान की स्थिति तक आपको पता है कि आप ध्यान लगा रहे हैं और किस पर लगा रहे हैं, इन दोनों का डिफरेंस आपको पता है, यानी कि आपके अंतर्गत मैं की भावना अभी भी है कि आपने ध्यान, आप ध्यान लगा रहे हैं, आप आसन में बैठे हैं, तो आपके अंतर्गत मैं की भावना है ना। लेकिन जब आप समाधि की स्थिति में जाएंगे तो ये मैं की भावना भी समाप्त हो जाएगी। आप पूर्ण रूप से उस बिंदु में जिस विषय पर आपने ध्यान केंद्रित किया है उसी में विलीन हो जाएंगे। तब आपके और उस विषय के बीच कोई भी अंतर नहीं बचेगा। समाधि के अंतर्गत ध्यान क्रिया और ध्यान विषय दोनों समाप्त हो जाते हैं, ठीक है। तो ये कहलाता है समाधि, ashtanga yog marg की सबसे अंतिम स्थिति। तो यही था ashtanga yog marg जिसे योग दर्शन के अंतर्गत दिया गया है। तो यहाँ पर आपका योग दर्शन का कॉन्सेप्ट पूरा हुआ, कंप्लीट हुआ। अगर समझ में नहीं आया है तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा। इतना टिपिकल नहीं है, बहुत आसान है। अगर आप सांख्य दर्शन को समझ सकते हैं तो योग दर्शन तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत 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 thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon.